नमस्कार सिटी पोस्ट लाइब में आपका स्वागत है आरजेडी में घमासान मचा हुआ है आरजेडी के प्रदेश अध्यक जगदानन सिंग और लालू के बड़े बड़े बेटे तेजप्रताप्यादो आमने सामने है वार पलटवार चल रहा है कल तक तो परदे के पीछे लड़ाई हो रही थी अब कल के बाद लड़ाई परदे के सामने आ गई है कल दरसल जगदानन सिंग तेजप्रतापयादों से मुलाकात की घंटों बात की और उसके बाद उन्होंने बड़ा एक्शन दिया आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जो थे चातरविंग के आकास जो तेजप्रतापयादों के खासम खास थे उन्हें पत से हटा दिया गया और गगन कुमार की नियुक्ति कर दी गए इसके बाद तो तेजप्रतापयादों ने जगदानन सिंग के खिलाब मुर्चा ही खोल दिया और बबाल लगतार जारी और तेजप्रतापयादों ने ज परिवार के परिवार से परिवार के किसी को सरपंच नहीं बनवा सकता वो खाक मेरे अरजुन को मुख मंतरी बनवाएगा वो परवाजी सलाकार सिर्फ लालू परिवार और राज़त में मदवेध पैदा कर सकता तो जिस तरह से तेजपरता प्यादो लगतार प्रवासी सलाहकार की चर्चा कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि वो प्रवासी सलाहकार तो अपने परवार के किसी को सरपंच भी नहीं बनवा सका तो वो हमारे अर्जुन को मुकमंत्री क्या बनाएगा यह बाते कर रहे हैं और सीधा सीधा आरूप लगाते हुए तेजपरताप यादो कहरे हैं कि वो सिर्फ लालू परिवार और राज़ेट में मद्भेड बैदा कर रहा है तो हम अभी आपको बताने जा रहे हैं कि जिसकी चर्शा कर रहे हैं तेजपरताप यादो इस आरे में बात कर रहे हैं उसके लिए लाम सीधे तोर पर नहीं ले रहे हैं कि हर्याना में बता रहे हैं उसको और प्रवासी सलाकार बता रहे हैं तो कौन है वो प्रवासी सलाकार ये बारे में इस बारे में हम आपको बताने के लिए बैठे हैं तो प्रवासी सलाकार जिसकी चर्चा कर रहे हैं तेजपरता प्यादों और कर रहे हैं साब तोर पर कि वो प्रवासी सलाकार लालू परवार और आरजेडी के बीच खटाज पैदा कर रहा है तो इस पूरे मामले में जो प्रवासी सलाकार सामने आये हैं, उसके बारे में हम आपको सामने खुलासा करने जा रहे हैं कि कौन है वो प्रवासी सलाकार, तो वो प्रवासी सलाकार हैं संजय यादो, जी हां संजय यादो की तस्वीर आप देखी अपने मुवाईली स्कीन पर कि संजय यादो जो तेजस्वी यादो के सलाकार है और प्रवासी इसलिए हैं क्योंकि वो हर्याना के रहने वाले हैं संजय यादो जो है तेजस्वी यादो के खास हैं और अब तेजपरताप यादो के सीधे निशाने पर हैं इस पूरे प्रकरन में तेज प्रताप यादो प्रवासी सलहकार को जरूर घसीट रहे हैं तो समझा जा सकता है उनका साब तोर पर जो आरूप लगाया है उन्होंने और कहा है कि परिवार लालू परिवार और आरजेडी के बीच ये खटास पैदा कर रहे हैं तो अब संजय यादो सीधे सीधे लालू के लाल के निसाने पर है संजय यादो वो सक्स हैं जो तेजस्वी यादो के खासम खास हैं या यू कहें कि उनके बिल्कुल साय की तरह उनके साथ रहते हैं और संजय यादो के बारे में पूरी बात आपको बताएंगे कि संजय यादो ने क्या कुछ किया था दरसल संजय यादो लंबे समय से नेता परतिपक्ष तेजस्वी यादो के सलाकार बने हुए है उनका तेजस्वी यादो का उन्हें दाहिना हाथ माना जाता है तो आप समझ सकते हैं कि तेज परताप यादो सीधे सीधे तेजस्वी यादो यानि अपने अरजुन यानि अपने छोटे भाई के दाहिने हाट पर हमला बोल रहे हैं तो मामला तो समझ सकते हैं कापी गंभीर है लडाई अब लंबी खिच रही है और गंभीर होती चली जा रही है तो इस बीद जो संजय यादो की चर्चा हम कर रहे हैं कि संजय यादो आखिर कौन है और आखिर इतना भाव इन्हें क्यों दिया जा रहा है कि तेजस्वी यादो ने जो सफलता हासिल की थी पिछले विदाल सावा चुनाव में बड़ी सफलता हासिल की थी और कहीं न कहीं वो इवाओं के नेता के तौर पर उबरे थे और बिहार के अंदर सबसे बड़ी पाटी बन कर उबरे थे और इसके पीछे इस सफलता के पीछे एक सक्स का हाथ माना जा रहा था तो वो सक्स था संजाय यादो जिहां संजाय यादो हर्याना के हैं IT सेक्टर से संबंध रखते हैं और इनकी मुलाकात तेजस्वी यादो की इनसे IPL के दोरान हुई थी आपको बताएं कि IPL खेलते थे IPL में क्रिकेटर थे तेजस्वी यादो पहले सियासत में आने के पहले तो तेजस्वी यादो की मुलाकात IPL में संजाय यादो से हुई थी और IT फर्म की नौकरी छोड़ दी थी तेजस्वी यादो के लिए संजाय यादो ने और RJD के साथ जुड़ गये थे और तेजस्वी यादो के लिए वो रन्रितिया बनाना शुरू कर दिया था उन्हों ने तो 2010 में ये मुलकात हुई थी उसके बाद से लगतार संजय यादो, तेजस्वी यादो के सम्खास बने हुए हैं तो हम आपको बता रहे हैं संजय यादो के बारे में जिस परवासी की चर्चा कर रहे हैं बार बार, परवासी सलाकार पर हमला बोल रहा है तो उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं वो तमाम खुलासे कर रहे हैं कि संजय यादो ने बिधान सवा चुनाओ में 2020 के जो बिधान सवा चुनाओ में जिसमें आरजेडी ने बड़ी सफलता हासिल की तेजस्वी यादो ने अकेले बूते पर पार्ट पर संजय यादो सामने आए आप ये देख भी सकते हैं जो उनका सोसल मीडिया एकाउंट है उसमें क्या कुछ परिचय दिया गया है उनके बारे में ये भी आप इस पस्त तौर पर देख सकते हैं कि जिस तरह से उनका परिचय दिया गया है वो हर्याना के रहने वाले हैं IT सेक संजय यादो ने दिल्ली से MSC और MBA की पढ़ाई की है संजय यादो वे एक IT कंपनी में नौकरी करते थे और तेजस्वी से मुलाकात के बाद नौकरी छोड़कर उन्होंने राष्टिय जनतादल जोईन कर लिया था तो IT सेक्टर में उनकी धाग थी संजय यादो एक नोकरी करते थे फर्म में MBA की पढ़ाई कर चुके हैं और MSC कर चुके हैं तो उन्होंने दो जोईन की थी और 2015 में चुनाओ की रणनीती तैयार की थी जजस्वी यादो के लिए विधान सभा चुनाओ की 15 में भी और 20 में तो जवरदस्त काम्याबी दिलवाई उन्होंने तो संजय संजय यादो ने 2015 से ही कमान समाल रखी है 15 में भी सफलता की पीछे जो मिली थी आरजेडी को उसके पीछे कहीं न कहीं संजय यादो ही थे बड़े चुनाओी रणनीतिकार के तो पर तो संजय यादो के बारे में बताएं कि संजय यादो खास हैं तेजस्वी यादो के हलाक की टेज़ परताप यादो के निशाने पर हैं वो उन्होंने जो 2020 के चुनाओ में जिस तरह से कमाल दिखाया तेजस्वी यादो ने तो हर चोटी-चोटी चीजों पर उन्होंने ध्यान दिया और आरजेडी की चुनाओी रणनीति तयार की थी जब कोरोना काल में आरजेड की पर निशाना साध रहा था तो उस वक्त संजाई यादो ने तेजस्वी यादो के सब मिलकर विदान सवा की चुनाओ की रणनीति तयार की थी और इस रणनीति के तहट उन्होंने जो जो मुद्दे दिये जो तेजस्वी यादो को जिस से एक पली सफलता हासील हुई दर जो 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 तरीके से उठाया और तेजस्वी यादो जो थे युवा नेता थे और युवा नेता के मुँसे बेरुजगारी की समस्या और रुजगार दिलाने के जो दस लाग का जो वादा था तेजस्वी यादो का उसके पीछे भी इस रणिती के पीछे भी संजाई याद अब इतनी बड़ी रनिती बना कर उन्होंने सफलता जरूर दिलाई तेजस्वी यादो को पर अब सीधे सीधे तेजस्वी यादो के बड़े भईया के निशाने पर है संजय यादो और संजय यादो को बड़ा अलोप लगा रहे हैं तेजपरताप यादो उनका साब करना है क संजय यादो परिवार में फूट डाल रहे हैं परिवार और पार्टी के बीच यानि आरजेडी के बीच खटास पैदा कर रहे हैं लालू परिवार और आरजेडी के बीच खटास जो हो गई है उसका सबसे बड़ा कारण संजय यादों है यानि तेजपरताप यादों का गु उसकी आग जो है लगी है अब धुआ उठा है आग लगी है अब ये कितना क्यागूल खिलाएगा और कितना नुक्सान पहुंचाएगा रजीटी को तो ये जो है इस पर ध्यान देने के देखने वाली बात होगी बने रही है सीटी पोस्ट लाइब के साथ तमाम खबरों से आ झालाएगा उँ है अजे को अब बने रही है स्वेटusan खबरों से नुक्या वेखने देने भी है इस पर लगी है